Happy birthday to you.
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप ज्योतिष दिशा सत्य की राह का स्पेशल Happy Birthday. बहुत बहुत शुभकामनाएं। दिनांक 16 सितंबर को पैदा हुए लोगों के लिए पूरे वर्ष का हाल एक साथ जब मिल जाता है तो खुशी की ठिकाना नहीं रहता। पूरे वर्ष के बारे में समरी जान जाते हैं आप, पूरा वर्ष आपका कैसे बीतेगा एक ही जगह, और वो भी ज्योतिषीय अंदाज में, तो ये और भी एक बड़ी बात हो जाती है। तो अगर आप इसी चला लें, अगर आप दिनांक 16 सितंबर को पैदा हुए हैं तो आज सूर्योदय के समय जो ग्रहों की स्थिति थी वो समझने की आवश्यकता है। सूर्योदय काल में सूर्य बुध एक साथ सिंह में ही हैं, बृहस्पति शुक्र तुला में ही हैं, चंद्रमा वृश्चिक ज्येष्ठा नक्षत्र बुध का नक्षत्र, आज की महादशानाथ बुध हैं, धनु का शनि और मंगल केतु मकर में और राहु कर्क राशि में। ये सारे ग्रह मिल करके एक अलग तरह का प्रभाव आप पर डालेंगे और उन्हीं प्रभावों के आधार पर आपको प्राप्त जो होने जा रहा है वो कुछ बहुत अलग प्राप्त होने जा रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में भी अलग, व्यापार, private sector, government sector, marriage life, married life और साथ में Love Life और हेल्थ लाइफ, इन सब पर अगर कहीं से कुछ नेगेटिविटी है, कुछ नकारात्मक प्रभाव है, तो कैसे उसको सकारात्मक बनाया जा सकता है, ये स्थिति भी हम क्लियर करके चलते हैं। इसके अलावा आप लोग को बता दें कि दिनांक 19 नवंबर को एक विशेष यज्ञ का आयोजन होने जा रहा है आप सबके लिए। क्या है वो यज्ञ, उसकी एक झलक देखिए। तो जाना आपने कि किस तरह से एक छोटे से यज्ञ के द्वारा, एक दिन के यज्ञ के द्वारा हम अपने मैरिड लाइफ को संवार सकते हैं। तो आइए चलिए अब शुरुआत करते हैं और बताते हैं सबसे पहले आपकी शिक्षा का स्तर। अगर आप 16 सितंबर को पैदा हुए हैं तो इस साल आपकी शिक्षा एक अलग ऊंचाई, एक अलग पायदान पर रहेगी। कुछ रुकावट जो आनी थी अक्टूबर में आके चली जाएगी। नवंबर दिसंबर में तो आपकी शिक्षा एक अद्भुत प्रभाव दिखाएगी। आप सोच भी नहीं सकते हैं कि आपका लेवल क्या होने जा रहा है।
अगर आपने अपने शिक्षा के स्तर को एक अलग तरह के अंदाज में, एक अलग तरह की ऊंचाई पर पहुंचाया तो ये खुद आपके लिए एक विलक्षण प्रभाव का कारक बनेगा। जनवरी के बाद आप शिक्षा में अच्छा परफॉर्म करेंगे। धनदायक स्थिति प्राणदायक स्थिति बनेगी और शिक्षा को प्राण दे के चली जाएगी। कई बार होता है ना, बच्चों का मन मार देते हैं शिक्षा अच्छा करना पैसे की वजह से, तो ये स्थिति नहीं रहेगी अगर आप 16 सितंबर को पैदा हुए हैं। व्यापार, व्यापार में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे आप। अक्टूबर नवंबर में आपके निर्णय एकदम से बम बम कारगर साबित होंगे। दिसंबर जनवरी में किसी मित्र की मदद से व्यापार को एक और अच्छी गति आप प्रदान करेंगे। फरवरी मार्च बड़े डिसीजंस ले सकते हैं। अप्रैल मई में लोन की मदद से भी आप अपने व्यापार को एक गति देंगे। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में नौकरी कर रहे हैं तो आपका समय अचानक से शुरू होता है। मांगलिक कार्यों में आपको गति मिलेगी, मांगलिक कार्य भी संपन्न होंगे। प्रसिद्धि के संकेत बहुत अच्छे मिल रहे हैं, फेमस होंगे आप। अगर आप सरकारी नौकरी कर रहे हैं तो प्रमोशन की चांसेस बन रहे हैं, आप प्रमोट हो सकते हैं। कब? 28 अक्टूबर के बाद। सरकारी नौकरी वाले इंक्रीमेंट बढ़ाने के लिए सोच रहे थे और आउट ऑफ टर्न प्रमोशन के लिए, तो 17 जनवरी से 18 फरवरी तक का समय तो भैया पूछो ही मत। दाम्पत्य जीवन बड़ा उठा पटक होने वाला है। 16 सितंबर को पैदा हुए लोगों के लिए मैरिड लाइफ में किसी अन्य का हस्तक्षेप अचानक शुरू होगा 11 नवंबर के बाद, और फौरन 19 नवंबर को आप आ जाइए। अगर आप 16 सितंबर को पैदा हुए हैं तो और शादीशुदा जीवन से त्रस्त हैं या नहीं त्रस्त हैं, थोड़ी बहुत दिक्कत है तो भी आइए। 19 नवंबर के यज्ञ में आप जैसों का ही स्वागत है, क्योंकि दाम्पत्य जीवन आपके पूरे कार्य क्षेत्र को हिला देगा। आप सोच भी नहीं सकेंगे कि अरे ये क्या हो गया। ससुराल वालों के हस्तक्षेप से भी आपके दाम्पत्य जीवन को एक अलग तरह का दोष जैसे होने जा रहा है। आपने विचार कुछ किया था और अचानक से कुछ और हो गया। किसी माता दाम्पत्य जीवन की एक और स्थिति हम आपको समझा देते हैं।
किसी की तरफ भी आकर्षण होना ये कोई गलत नहीं है, लेकिन उस आकर्षण के कारण किसी का अहित होना ये बहुत गलत है। तो ये ना होने पाए, इस पर आपको विशेष ध्यान देना है। और एक उपाय हम बताएंगे, पहले थोड़ा सा लव लाइफ के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। लव लाइफ में आप प्यार जिससे करते हैं उसको आप कह सकेंगे और इस वर्ष आपकी शादी हो जाएगी अगर कुंवारा या कुंवारी योग नहीं है तो। कुंडली में ये भी एक योग होता है, इस पर हमने अलग से वीडियो बनाया है, आप कॉल कर देख लीजिएगा सर्च करके। तो ये स्थिति थोड़ी सी अच्छी है आपके लिए। उपाय क्या करना है आइए हम बता देते हैं। श्रृंगार की सामग्री किसी मंदिर में रख दीजिएगा अगर आज आपका बर्थडे है तो। बीमारी क्या क्या पकड़ सकती है? बीमारियों में पेट दर्द, भूल ही गया था बताना, पेट दर्द की दिक्कत, आंख की दिक्कत, चश्मे का नंबर बढ़ेगा। डायबिटीज़ हो सकता है नवंबर के बाद। वेट पर कंट्रोल करिए, वेट एकदम से गेन करेंगे आप। बाकी तो एक्सीडेंटल केसेस ये मार्च से लेकर जून के बीच में हो सकते हैं, दुर्घटनाएं जिसमें हाथ पांव टूटने की संभावना बन रही है। आज अगर आपकी शादी की सालगिरह है तो एक दीपक हर शाम बरगद के नीचे रख दें और तीन कन्याओं की शादी में मदद कर दें। और शादी नहीं हो रही है तो हमारे 19 नवंबर के यज्ञ में आइए। और हाँ, अगला टूर हमारा पटना और रांची का है, तो अगर आप पटना रांची से हैं तो अब विलंब मत कीजिए और आज भुवनेश्वर में आइए ना, स्वागत करेंगे। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। आए दिन झगड़ा, आए दिन लड़ाई, हर एक पति पत्नी के जीवन में क्या यही एक सच्चाई है? जब देखो तब बेडरूम में गए नहीं कि फाइट शुरू, कभी सास की वजह से, कभी ननद की वजह से, तो कभी पापा की वजह से, कभी मम्मा की वजह से। क्या कारण है? अगर इस प्रकार की झंझावात से, तूफान से आप हर रोज दो दो करते हैं, देखिए कैसे लड़ रहे हैं। ये क्या है? 19 नवंबर दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन, एक ऐसा दिव्य यज्ञ करवाने जा रहा हूं जहां पर प्रकृति की इस प्रकार की नकारात्मक शक्तियों को भी परास्त करने का एक उद्यम करेंगे हम और आप मिलकर के। अगर इस प्रकार की दिक्कत आपके या आपके किसी भी रिलेटिव के जीवन में है तो बिना विलंब किए तत्काल कॉल करिए। नंबर्स याद है? बता दें? चलिए, बताना क्या है, नीचे लिखा है, पढ़ लीजिएगा। इन नंबर्स पे कॉल करके रजिस्ट्रेशन करवाइए और 19 नवंबर को बाल बच्चों सहित आइए, पति पत्नी आए और इस यज्ञ का हिस्सा बन करके अपने दाम्पत्य जीवन को सफल और सुखद बनाएं। धन्यवाद, नमस्कार,
जय श्री राधे। AstroFriend Santosh Santoshi ji के द्वारा जन कल्याण और प्राणियों के खुशहाल जीवन के लिए एक महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस महायज्ञ में हर एक हवन कुंड पर एक ब्राह्मण द्वारा आपकी कुंडली के ग्रहों के अनुसार मंत्र जाप और आहुति की व्यवस्था होगी। हमारा उद्देश्य जन कल्याण के साथ साथ राष्ट्र निर्माण और कल्याण भी है, जिसके लिए अलग से कुंड और ब्राह्मण निर्धारित किए जाएंगे जो संतोषी जी के मार्गदर्शन में मंत्र जाप करेंगे। इस आयोजन का हिस्सा बनने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप के द्वारा पूरी जानकारी ले सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine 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 zero two four zero nine nine. Delhi और एनसीआर में रहने वालों के लिए खुशखबरी, आप अपना रजिस्ट्रेशन हमारे कार्यालय पर आकर भी करा सकते हैं। हमारा पता है B thirty five G M one, Shalimar garden extension two, Sahibabad, Ghaziabad, Uttar Pradesh. यज्ञ के लिए रजिस्ट्रेशन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।